प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उस्बेगिस्तान में 22 वें S.C.O. सम्मेलन मिलेंगे भाग 15 सितंबर को पहुँचेंगे उस्बेगिस्तान की राजधानी समरकंद S.C.O. सम्मेलन के इतर प्रधान मंत्री कई देशों के साथ करेंगे द्विपक्षिय मुलाकात दिल्ली में 1000 लोफ लोर बसूं की खरीद में हुए कथेत ब्रष्ट चार की शिकायतों पर उपराज पालने की सख्त कारवाई C.B.I. को जाच सौपने की दी मन्जूरी भाजपा ने दिल्ली सरकार पर लगाए ब्रष्ट चार के गंफीर आरू केंद्रिय ग्रिह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह गुजरात दौरे पर आम्रेली में सहकारी संस्थानों की वार्षिक आम बैठक को किया संबोधित सोमनाथ मंदिर में की पूजा अर्चना द्वारका पीट के शंकराचार रे स्वरूपा नंद्स रस्वती का 99 वर्ष की आयू में निधन मध्य प्रदेश के नरसिंग पूर में ली अंतिम सांस सुतंतरता संग्राम में क्रांतिकारी साधु के नाम से हुए थे प्रसिद्ध 1981 में मिली थी शंकराचारे की उपाधी बिटेन की महारानी अलिजबेट द्वितिये के सम्मान में देश में आज एक दिन का राजगी ए शोक दिवंगत सामरागी पार्थिव शरीर एडिनबर्ग ले जाया जा रहा है और निस सितंबर को होगा महारानी का अंतिम संसकार यूएस ओपन 2022 के पुरुष एकल के हिताबी मुकाबले में आज स्पेन के काल दो सलकराच और नॉर्वे के कैस्पर रूड होंगे आमने सामने विश्व की नंबर एक इगा स्वांतेक ने महला एकल का खिताब जीता एशिया कप के फाइनल मुकाबले में आज दुबई में पाकिस्तान के सामने श्री लंका की चुनौती पाकिस्तान की नजर तीसरी बार ट्रॉफी उठाने पर तो श्री लंका छटी बार खिताब जीतने के इरादे के साथ मैदान पर नमस्कार आप देख रहे हैं डीडी ड्यूज और आपके साथ मैं हूँ शेहलानिकार दिल्ली परेवहन निगम द्वारा लोग फ्लोर बसों की खरीद में अनियमित्ता और भ्रष्टाचार के मामले विए उपरा जिपाल वी के सकसेना ने सीबी आई जांच की सिफारिश मंज की गई थी शिकायत में दावा किया गया था कि डीटी सी ने पूर्व नियोजे तरीके से परिवेन मंत्री को बसों की निविदा और खरीद के लिए गठेत समिती का अध्याक्ष नियुक्त किया था भाजपा प्रवक्ता गौरव भाटिया ने आज दिल्ली सरकार पर भरष्टचार के गंभीर आरोप लगाए एक प्रेसवारता की उन्होंने और कहा कि दिल्ली सरकार का एक और बड़ा घुटाला चरता के सामने आया है जिसकी जांच के लिए दिल्ली के उपरा जिपाल ने सिबी आई जाच की मंजूरी दी है आप सरकार की एक ही एक खूबी पूरी तरह से ये भ्रष्टचार में है डूबी अर्विंद केजरिवाल जी का भ्रष्टचार जो है उसको उजागर किया है जनता की आवाज बनके चाहे वो आपकारी घोटाला हो चाहे वो क्लासरूम घोटाला हो और आज डी टी सी की जो बसें उसमें भी एल जी मोहते ने सी बी आई जाच की सिपारिश को स्विकार करके आगे बढ़ाया है उन्होंने ये भी कहा कि दिली सरकार ने जनता को 11,000 से ज्यादा डी टी सी बसें देरी का बादा किया था परिवेहन मंत्री केलाश गहलोत का सैच आज जनता के सामने है अर्विंद केजरीवाल है तो भरष्टाचार है कहते थे कि दिली में 11,000 से ज्यादा डी टी सी बस देंगे ये पहली बार देखा गया ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर केलाश गहलोत इनको बोर्ड का चेर्मेन मना दिया जो एक अधिकारी होता था अब पूछा जाएगा ये क्यों हुआ? सुविधा के लिए होता है ये अगर अर्विंद केजरिवाल का मंत्री रहेगा तो कानून को ताक पे रखते हुए जैसा अर्विंद केजरिवाल बताएंगे वैसी ही शर्ते रखी जाएंगी निविधा में वही व्यक्ती का चैन होगा उसके बाद वसूली होगी रुप्या घूमके अर्विंद केजरिवाल की तिजोरी में आ जाएगा और दिल्ली भाजपा धेक शादेश कुपता ने आज दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल पर भेष्टाचार का आरूप लगाते हुए कहा कि आप और केजरिवाल का रोज कोई ना कोई सच जनता के सामने आता है और इसी कड़ी में अब DTC का घूटाला जनता के सामने है सीवी सी की गाइडलाइन्स को धज्यां उड़ाकर अपनी चहती कंपनी को टेंडर दिया जाता है ठेके दिये जाते है उसमें जो हजारो करोडो रुपए का ब्रस्टाचार किया है उससे ये बिलकुल साफ लग रहा है कि आरविन केजरिवाल सीवी सी नहीं मानते है उनका एक ही काम करने का तरीका उनके लिए सी वी सी गाइडलाइन नहीं है उनके लिए है DTC Direct Cash Collection किंद्री ग्रीह मंत्री अमित शाह आज अपने गुजरात के दोरे पर है अमित शाह ने सुमनाथ मंदिर के दर्शन किये और पूजा अर्चना की इससे पहले ग्रीह मंत्री ने गुजरात के अम्रेली जिले की प्रमुख सहकारी समितियों की वार्शिक जनरल बैठक में शिर्कत की इस अफसर पर उन्होंने कहा कि उन्होंने देश के 391 जिलों का दौरा किया है उन्होंने कहा कि अम्रेली जिले ने राज्य को कई सहकारी नेता दी है इन नेताओं ने राज्य के साथ साथ देश के सहकारी धाचे को मस्बूत किया है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की सहकारिता में मजबूत पहल उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री ने किसानों को समलिध बनाने का प्रयास किया है सूचना एवं परसारानमंत्रिय अनुराक ठाक और आज से तीन दिनों के महराश्ट्र के दोरे पर है मुंबई से सटे डोंबी वली में आज पार्टी कारे करताओं ने उनका जोरदा स्वागत किया अनुराक सिंग ठाक और ने डोंबी वली में लोगसभा कोर समीती की बैठक में हिस्सा लिया इसके बाद केंद्रिय मंत्री अनुराक ठाक और भारते जंत पार्टी के जिला पदाधिकारी प्रकोष्ट संयोजग एवाम मोर्चे के अन्य पदाधिकारियों के साथ उन्होंने बैठकी दोपहर में वो विभिन सरकारी योजनाओं के लाभारतियों से समभात करेंगे साथी साथ एक प्रेस वारता को भी वो इसके बाद समभूधित करेंगे और अगली खबर प्रवरतन निदेशाले ने पश्चिम बंगाल के कोलकाता में मुबाइल गेमिंग अप्लिकेशन के नाम पर लोगों से ठगी करने के आरूपी आमिर खान के यहां च्छापे मारी करके सत्रे करोड रुपे से ज्यादा की रकम बरामत की है शनिवार को मुबाइल गेमिंग अप कमपनी के प्रोमोटर्स के छे ठिकानों पर यह च्छापे मारी होई च्छापे मारी की कारवाई मनी लॉन्डरिंग एक्ट के तहत की गई एडी ने एक फोटो भी जारी किया है फोटो में दो हजार पांच सो और दो सो रुपे के नोटों के बंडल दिखाई दे रहे हैं एडी की कारवाई मुबाइल गेमिंग अप कमपनी ई नगेट्स और उसके प्रोमोटर आमिर खान और अन्य के ठिकानों पर की गई एडी ने बताया कि फेडरल बैंक ने सबसे पहले कमपनी के खिलाफ कोलकाता की एक अदालत में शिकायत की थी इसके बाद फरवरी 2021 में कोलकाता पुलिस ने कमपनी और इसके प्रोमोटर्स के खिलाफ प्राथमी की दर्च की E.D. ने बताया कि आमिर खान के मोबाइल गेमिंग एप E.Nuggets लोगों के साथ धोखा धड़ी करने के लिए लाउंच किया गया था शुरुआत में कमपनी ने यूजर्स को कमिशन दिया लोगों के वॉलेट्स में आया पैसा भी आसानी से निकला इससे लोगों में कमपनी के प्रती भरोसा बढ़ता चला गया और लोग ज्यादा कमिशन के लिए बड़ी बड़ी रकम लगाने लग गए जब लोगों से बड़ी रकम कमपनी को मिल गई तो इस एप से पैसों की निकासी अचानक रोग दी गई इसके पीछे एक ही तर्क दिया गया कि सिस्टम अपग्रेडेशन और सरकारी एजेंसियों इजाच के कारण निकासी रोग की गई है इसके बाद एप सर्वर से सारा डेटा हटा दिया गया इसमें प्रोफाइल इंफॉर्मेशन भी शामिल है इसके बाद यूजर्स को ये धोका धड़ी समझ में आई और प्रधार मंद्री नरेंद्र मुदी 17 सितंबर को कुनो नैशनल पार्क में चीता पुनर्वास पर यूजना का शुभारम्त करेंगे यहाँ पर नामीबिया से लाए गए आठ चीतों को लाए जाएगा जिन्हें 30 दिन के लिए विशेश बाड़े में 30 दिनों के लिए क्वारंटाइन में रखा जाएगा कैसी हैं तयारिया देखिये हमारे संबाद दाता निरिश सिंग की ये रिपोर्ट कुनो नेशनल पार्क का यही वो इलाका है जहां पर साउथ अफरीका और नामीबिया से जो चीते आएंगे वो इसी इलाके में छोड़े जाएंगे और यहां पर अगर आप देखें तो यहां फेंसिंग की गई है और यह बारे किलो मीटर का इलाका है जहां पर उन चीतों को छोड़ा जाएगा यहां पर अगर मेरे कैमरामेन आपको दिखाएंगे तो यह पूरा पूरा जंगल है सबसे पहले जब चीता यहां पर पहुंचेगा तो इसी इलाके में उसको रखा जाएगा और इसके साथ ही अगर यह देखें तो यह मार्बल ग्रास है यह यहां पर इस पेसली लगाई गई है क्योंकि इसी तरह की जो खास है वो अफरीका और नामीविया में पाई जाती है ताकि उनको एक ऐसा माहौल दिया जा सके कि उनको लगे कि वो अपने ही घर में है और इसके लिए इस पूरे इलाके को कबर किया गया है सबसे पहले इसी जगह पर उन चीतों को छोड़ा जाएगा और उसके बाद जब यहां पर जो चीते हैं वो थोड़े से बातावरन के साथ ढल जाएंगे उसके बाद कुनो नेशनल पार्क के जो जंगल हैं जो मेरे पीछे आपको दिखाई दे रहे हैं उन जंगलों में उन च साउथ अफरीका और नामीबिया से जो चीते आएंगे उनको छोड़ा जाएगा केमरामें संजय जैना के साथ नीरस सिंग डीडी न्यूज कुनो नेशनल पार्क मौदे परदेश अकुनो नेशनल पार्क पहुंचे के इंद्रिय वर्न और परियावरन मंत्री भूपिंद्रिय आदव ने कहा कि लंबे इंतजार के बाद भारत में चीतों की बापसी हो रही है नामेबिया से आ रहे है चीतों को लेकर लोगों में भी उत्साह दिखाई दे रहा है यह दुनिया में अपना एक पहला तरह का प्रोजेक्ट है जिसमें वाइल चीता को हम वापस से री इंट्रियूस कर रहे हैं माने प्रधानमंत्री जी के नेतरुत में हम अनेक विश्यों पे काम कर रहे हैं प्रोजेक्ट एलिफेंट पे भारत ने अच्छी तरक्की करी हमारे 32 एलिफेंट रिजर्व हो गए हमारे जो टाइगर रिजर्वें सोला को इंट्रनेशनल एक्रिडेशन मिला है हमारे डॉल नेशनल पार्क पहुंचे मध्य प्रधानमंत्री ने कहा कि चीतों के लिए कूरो नेशनल पार्क चुना जाना उनके लिए सवभागी की बात है 17 सितंबर को माननी प्रधानमंत्री जी पधार रहे हैं और चीता जो भारस से बिलुप्त हो गया था ना केवल भारस से बलकि एसिया महाद्वीव से बिलुप्त हो गया था अब अफ्रीका से पहले नाबीविया से और फिर दक्षिन अफ्रीका से भी यहां चीते आएंगे इस छेतर को और मध्र प्रदेश को टूरिजम की दिरिष्टी से इसका बहुत लाव मिलेगा मन की बात कारिक्रम में प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने अमर्ध सरोवर की बात कही थी प्रधान मंत्री के आहवान की बाद अलग-अलग जिलू में इस्थानी प्रशासन, स्वेम से वी संस्थाओं ने अमरत सरोवर निर्माण के अभियान को जन आंदोलन में बदल दिया ये रिपोर्ट देखे पीम की एक अपील ने अमरत सरोवर निर्माण के अभियान को जन आंदोलन में बदल दिया प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने मन की बात कारिक्रम में अमरत सरोवर बनाने की जनता से अपील की थी देश की स्वम सेवी संस्थाएं प्रशासन प्रधानमंत्री के संकल्प को पूरा करने में जुट गई बानगी है तिलंगाना के वारंगल की नई ग्राम पंचायत मंगतिया वालिया थांडा ये पंचायत वन शेतर की करीब है इन इलाकों में मौनसुन की वक्त काफी पानी जमा होता था नजीर है कि स्थानी निवासियों ने इसे अमरत सरोवर में बदल दिया जिसमें लबालब पानी है चार महीने पहले मैंने अमरत सरोवर की बात की थी उसके बाद अलग-अलग जिलों में स्थानी प्रशासन जूटा स्वयम से भी संस्थाएं जूटी और स्थानी लोग जूटे देखते ही देखते अमरत सरोवर का अंदिरमाण एक जन आंदोलन बन गया है नजीर मध्या प्रदेश के मंडला के मोचा ग्राम पंचैत में भी पेशवी है जहां कानहा राश्य उध्यान के पास बने अमरत सरोवर ने इलाके की सुन्दरता बदल दी हमारे मोचा ग्राम में जो अमरत सरोवर बना है जो वहाँ के जन सयोग एवं हमारे प्रसाशन दोनों के सयोग से जो बना है उसका उलेक आपके द्वारा करना हम सब के लिए अत्यांत गवरों का विशे है अब इसके लिए हम समस्त जिलेवासी, समस्त छेतरवासी हम उसके लिए आपको पुना धन्यवाद करते है उत्रपरदेश के ललितपूर की निवारी पंचयत में चार एकड़ में फैला शहिद भगत सिंग अमरत सरोवर इस्थाने निवासियों की जिन्दा दिली का पिरतीक बन गया है हमारे एक छोटे से गाउं का नाम जो देश में रोसन किया है प्रदान मंत्री जी ने अमरत सरोवर की इस मोहिम में करनाटक भी पीछे नहीं रहा राज्ये के बागलकोट जिले के बिलके रुकाओं में इस्थानिय लोगों ने पहाडों से निकलने वाले पानी से सरोवर की बुनियाद रख दी हमारे यहाँ पहाडों से निकलने वाले पानी से फसलों को काफी नुक्सान होता था अमरत सरोवर के निर्मार से इस्तिती अब बदल गई है अमरत सरोवर अभ्यान पी-म के संकल्प का पिर्तिफल है ये सरोवर नकेवल पश्वों की प्यास बुझा रहा है बलकि मुर्जाई फसल और गाउं में भूगर्ब जल को बनाए रखने में भी मजबूती दे रहा है धीरज कुमार की रिपोर्ट डीडी न्यूज और शंकरचारे स्वरूपानंद सरस्वती का निधन हो गया है मध्यप्रदेश के नरसिंगपूर में उन्होंने अपने आश्रम में आखरी सास ले हाल ही में उन्होंने 99 वाँ जन दिन मनाया था स्वामी स्वरूपनंद सरस्वती दो पीठों की शंकरचारे थे बद्रिक आश्रम और द्वारगापीट की जिम्मेदारी उनके पास थी उन्होंने 1981 में शंकरचारे की उपाधी मिली थी उनको शंकरचारे स्वामी स्वरूपनंद सरस्वती लंबे समय से अस्वस्थ चल रहे थे कल आश्रम में ही उन्हें समाधी दिलाई जाएगी और आपको बता दें कि आज रात 9 बजे आप देखना न भूलिएगा दूरदर्शन पर धारवाहिक स्वराज में शिवाजी महराज के पराकरम से भरी हुई कहानी असरूर पर आकरमन करने का सही समय आ गया है पुर्तगालियों के सारे बड़े जहाज लोटने से पहले वोकीला हमारा होगा यह ता शिवाजी है इनका सम्हार करना ही होगा अपने बात रूमी के लिए स्वराज के लिए और अगली खबर ब्रिटेन की महराणी ऐलिजबेथ दूईतिये के सम्मान में भारत में आज एक दिन का राज के शोक है उनके सम्मान में आज उन सभी भावनों पर राश्ट्री ध्वा जाधा जुका हुआ है जहाँ पर राश्ट्री ध्वाज नियमित रूप से फेहराया जाता है महराणी ऐल्जबेथ दूईतिये का आठ सितंबर को निधन हो गया था महराणी ऐल्जबेथ दूईतिये के पार्थेव शरीर को स्कॉर्टिस हाइलेंड से उनके घर एडिनबरा ले जाए जा रहा है स्कॉर्टिस हाइलेंड से उनके घर एडिनबरा पहुँचने में 6 घंटे का सवे लगेगा महारानी के चाहने वाले सड़कों के दूनों तरफ लंबी-लंबी कतारों में खड़े होकर नमाँखों के साथ उनको अंतिम विदाई दे रहे हैं ब्रिटेन में महारानी एलिजबेट द्वेतिये का अंतिम संसकार 19 सितंबर को किया जाएगा इसके अलावा महारानी एलिजबेट द्वेतिये के निधन के बाद उनके आवास के इर्द गिर्द श्रधानजली देने वाले लोगों का ताता लग गया है लंदन के बकिंगम पैलेस और विंट सर कैसल के बाहर बड़ी संख्या में लोग उन्हें श्रधानजली देने के लिए पहुँच रहे हैं महारानी एलिजबेट द्वेतिये का निधन गुरुवार को हुआ था इसके बाद सरकार ने एक दिवसी राज की शोक की घोश्रां की थी ब्रिटेन में दस दिनों का राश्ट्रे शोक है और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने ब्रिटेन की नई प्रधान मंतरी लिस्ट्रस से फून पर बात की प्रधान मंत्री मोधी ने लिस्ट्रस को प्रधान मंत्री का बद्भार संभालने पर उन्हें बढ़ाई दी पियम मोधी ने व्यापार और विदेश मंत्री के रूप में अपनी पिछली भूमिकाओं में रहते हुई प्रधान अंत्री नरेंडर मोदी ने भारत के लोगों की ओर से महारानी एलिजाबेट दुएदिये के निधन पर शाही परिवार और ब्रिटेन के लोगों की प्रती गहरी समवेदना व्यक्त की और अब अगली खबर रूसी कब्से से कई एहम क्षितों को छुड़ा कर वापस लेने के बाद यूकरेन के विदेश मंतरी दिमित्रो कुलेबा ने दावा किया है कि कीव रूसी सेना को युद्ध में हरा सकता है कुलेबा ने जर्मन विदेश मंतरी एनाबेला बाइरबोक के साथ साजह प्रेस को संबोधित करते वी ये वक्त अवे दिया उन्होंने कहा कि मिद्र देशों की मदद से यूकरेन इस युद्ध को पूरी तरह से जीत सकता है We showed that we can defeat the Russian army. We are doing it with weapons which were also provided by our partners. I repeat again, the more weapons we receive, the faster we win. The faster this war will end and we would be able to concentrate on other goals. वहीं यूकरेन के रक्षा मंतराले ने एक वीडियो जारी किया है, जिसमें डोनबास के बलाकिया में यूकरेनी सेना अपना जहंडा पहराते वे नजर आ रही है. इससे पहले यूकरेन ने इस क्षेत्र में बड़ी बढ़त करने का दावा किया था. यूकरेन के इनके कब्से में आ गये हैं. और अमेरिका में 9-11 आतंकी हमले की आज 21 वी बरसी है. साल 2001 में आज के दिन अमेरिका आतंकी हमलों से दहल उठा था. इस आतंकी हमले में 3,000 लोगों की मौत हो गई थी. आतंकी संगठेनल काइदा ने अमेरिका में एक के बाद एक चंद में चार्ट ठिकान उपर हमले किये थे इन हमलों को विमान हाईजेक के जरिये इंजाम दिया गया था वाइट ट्रेट सेंटर और अमेरिकी रक्षा मंतराले पेंटागन पर जैसे ही विमान टकराया पल भर में ये इमारत राख के धेर में तबदील हो गई इस दर्दनाख हमल के पीछे ओसामा बिन लादेन का हाथ था इसके बाद अमेरिका ने इस आतंकी घटना पर कारवाई करते हुए दो मई 2011 को पाकिस्तान के एबड़ाबाद में ओसामा को मार किराया था और अब खबर खेल के मैदान से यूएस ओपन 2022 के पुरुश एकल के खिताबी मुकाबले आज स्पेन के यूवा टेनिस खिलाडी काल्डोस अलकराज और नॉर्वे के कैस्पर रूड आमने सामने होंगे दोनों ही खिलाडी आज के मुकाबले में अपना पहला ग्रैंट स्ल पीट संप्रास के बाद दूसरे सबसे यूवा खिलाडी होंगे वहीं पांच में वरियता प्राप्त 23 वर्शिय कैस्पर रोड का ये दूसरा ग्रैंट स्लैम का फाइनल है उन्हें इसी साल खेले गए फ्रेंच ओपन के फाइनल में राफेल नडाल के हाथ हों हार का सामना क बड़ा था रूड अगर यूएस ओपन का किताब जीत जाते हैं तो वो दुनिया के नंबर एक खिलाडी बन जाएंगे तो इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही लेकिन डीडी नूस पर खबरों का सलसला लगातार जारी है आप देखते हैं डीडी नूस नमस्क क्या आप अपनी स्टार्ट अप को तेजी से ग्रो करना चाहते हैं पह नह दोच दोलत प्रचश को दोला है रहा है जाको, वह अपनला है तो एक्ता के म से गोल झालरों directors कॉ है ठमर जाड़ता हैं